सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा छठी विषय हिंदी पुस्तक गुलमोहर हिंदी व्याकरण से पाठ पाँच उपसर्ग पढ़ेंगे। तो व्याख्यान एक देखिए बच्चों, उपसर्ग क्या होते हैं। बच्चों, उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। तो बच्चों, अव्यय या उपसर्ग वे शब्द होते हैं जिनमें लिंग, वचन, कारक और काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता है। बच्चों, जब ये शब्द के साथ जुड़ते हैं, पहले लगते हैं, तो उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं। देखिए बच्चों, उपसर्ग की परिभाषा। उपसर्ग वह शब्दांश या अव्यय है जो किसी शब्द के आरंभ में, शुरू में, प्रारंभ में, पहले जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता ला दे या उसका अर्थ ही बदल दे, वे उपसर्ग कहलाते हैं। तो बच्चों, उपसर्ग वे शब्दांश हैं जो किसी शब्द के आगे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं। तो बच्चों देखिए उदाहरण, प्रसिद्ध, अभिमान, विनाश और उपकार। प्रसिद्ध होता है प्रमुख, विख्यात जिसको कहते हैं, अभिमान स्वयं पर मान, विनाश नष्ट, नष्ट कर देना, उपकार भलाई करना। अब इन शब्दों में शब्दांश जुड़े हैं उपसर्ग के रूप में। तो बच्चों कौन से उपसर्ग जुड़े हैं देखिए, प्रसिद्ध में प्र, अभिमान में अभि, विनाश में वि और उपकार में उप, ये उपसर्ग हैं। तो बच्चों जब ये शब्द के साथ जुड़ते हैं तो उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं। देखिए आगे, उपसर्ग कैसे बना। यह दो शब्दों उपजमा सर्ग के योग से बनता है। तो बच्चों उपसर्ग शब्द उपजमा सर्ग दो शब्दों के योग से बनता है। उप का अर्थ होता है समीप, निकट या पास, और सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि या उनमें कुछ विशिष्टता उत्पन्न करना। उपसर्ग का अर्थ है पास में बैठाकर दूसरा नया अर्थ वाला शब्द बनाना। तो बच्चों समीप आकर उसमें कोई नया अर्थ प्रदान करना उपसर्ग का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। तो हार के पहले जब प्र उपसर्ग लगा दिया जाए तो एक नया शब्द प्रहार बन जाता है। यानी हार शब्द के साथ साथ यदि पहले प्र लगा दिया जाए तो प्रहार हो जाता है, क्योंकि हार का अर्थ होता है माला या हारना। किंतु जब उसमें प्र लगा दिया जाता है तो उसका अर्थ हो जाता है मारना, प्रहार करना, मारना, यानी उसके अर्थ में परिवर्तन आ गया और यही परिवर्तन उपसर्ग कहलाता है। आगे देखिए।
बच्चों, उपसर्ग की तीन गतियाँ या विशेषताएँ होती हैं। तो बच्चों, नंबर एक, शब्द के अर्थ में नई विशेषता लाना। नई विशेषता अर्थात कुछ प्रमुखता, कुछ विशेष लाना। जैसे प्र जमा बल, प्र उपसर्ग है और बल शब्द है, और प्रबल बनने से शब्द बन जाता है शक्तिशाली। अनु उपसर्ग और शासन मूल शब्द है, तो अनुशासन बना, तो अनुशासन का अर्थ होता है नियम। आगे देखिए बच्चों, नंबर दो की विशेषता, शब्द के अर्थ को उलट देना। बच्चों, कुछ ऐसे उपसर्ग, ऐसे शब्दांश होते हैं जो मूल शब्द के साथ जब लग जाते हैं तो उसका विलोम अर्थ, विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं। जैसे अ उप, उपसर्ग, अ उपसर्ग और सत्य मूल शब्द है तो बन गया असत्य। सत्य होता है सच और असत्य होता है झूठ। और अप जमा यश, अप यहाँ पर उपसर्ग है, मूल उपसर्ग है या शब्दांश है, और यश यहाँ पर क्या है? मूल शब्द। यश का अर्थ होता है कीर्तिवान, प्रसिद्धि, ख्याति, और जब उसके साथ अप लग जाता है तो ये उसका विलोम शब्द बन जाता है। तो देखिए अब उपसर्ग की तीसरी विशेषता, शब्द के अर्थ में कोई खास परिवर्तन न करके मूल अर्थ के इर्द गिर्द अर्थ प्रदान करना, यानी कोई खास परिवर्तन नहीं होना। जब उपसर्ग उस शब्द के साथ जुड़े तो कोई खास परिवर्तन, खास बदलाव नहीं, उसके आसपास का ही बदलाव, कुछ थोड़ा बहुत अंतर। जैसे शुद्ध शब्द के साथ यदि वी जोड़ दिया जाए, वी उपसर्ग जोड़ दिया जाए तो बन जाता है विशुद्ध, और जबकि शुद्ध का अर्थ होता है स्वच्छ, साफ, और विशुद्ध भी होता है साफ और स्वच्छ। भ्रमण, परिजमा भ्रमण, तो भ्रमण का अर्थ होता है बच्चों घूमना, और परिभ्रमण होता है चारों ओर घूमना, परिक्रमा घूमना। तो बच्चों कोई खास परिवर्तन यहाँ पर नहीं आया। ये हैं उपसर्ग की तीन विशेषताएं। उपसर्ग के भेद, हमारी हिंदी भाषा में तीन प्रकार के उपसर्ग माने जाते हैं। नंबर एक, तत्सम या संस्कृत भाषा के उपसर्ग। नंबर दो, तद्भव या हिंदी भाषा के उपसर्ग। आगत, जिसमें अरबी, फारसी, अंग्रेजी या अन्य भाषाओं के उपसर्ग होते हैं। तत्सम या संस्कृत भाषा के उपसर्ग का अर्थ है बच्चों संस्कृत के ऐसे शब्द जो ज्यों के त्यों हिंदी भाषा में प्रयुक्त होते हैं वे तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो संस्कृत भाषा के उपसर्ग या तत्सम उपसर्ग। तद्भव, जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में कुछ रूप बदलकर हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं, यानी वो हिंदी भाषा के उपसर्ग होते हैं। आगत उपसर्ग वे उपसर्ग होते हैं जो हमारे भारत की भाषाओं के शब्दों के साथ नहीं जुड़ते, ये अन्य भाषाओं के ही शब्दों के साथ जुड़ते हैं, किंतु उनको धीरे-धीरे हिंदी भाषा में स्वीकार कर लिया गया है। देखिए बच्चों।
संस्कृत शब्दांश उपसर्ग यानी संस्कृत के उपसर्ग। संस्कृत भाषा के कुछ शब्दांश जो समास के पहले पद के रूप में प्रयुक्त होते थे और अब हिंदी में उपसर्ग की तरह प्रयोग में लाए जाते हैं। तो बच्चों, जो हम अव्ययी भाव समास पढ़ते हैं तो अव्ययी भाव समास में हम उसकी परिभाषा पढ़ते हुए पढ़ते हैं कि जिस समास का पूर्व पद अव्यय उपसर्ग होता है उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। तो यानी अव्यय उपसर्ग होता है। तो उन्हीं शब्दों को जब उपसर्ग के रूप में प्रयोग किया जाता है तो वे संस्कृत शब्दांश उपसर्ग कहलाते हैं। आगे देखिए तत्सम शब्द और तत्सम शब्द और तत्सम के उपसर्ग। तत्सम संस्कृत भाषा के उपसर्ग यानी संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों रूप में प्रयोग किए जाने वाले शब्दांश। जो उपसर्ग तत्सम अर्थात संस्कृत शब्दों के साथ हिंदी में आ गए हैं और तत्सम शब्दों के आरंभ में प्रयुक्त होकर नवीन शब्दों की रचना करते हैं, यानी उपसर्ग जो संस्कृत शब्दों से हिंदी में आ गए हैं और ये आरंभ में जुड़कर नवीन शब्दों की रचना करते हैं, वे तत्सम उपसर्ग कहलाते हैं। यानी संस्कृत भाषा के ही शब्दांश होते हैं, किंतु ये हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों रूप में प्रयोग कर लिए जाते हैं और ये उसमें उसके साथ ही जुड़कर कोई नए शब्दों की रचना करते हैं। तो देखिए तत्सम या संस्कृत भाषा के उपसर्ग। देखिए तत्सम संस्कृत के उपसर्ग, उपसर्ग अर्थ और उपसर्ग से बने शब्द। देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए हैं। अति, अति का अर्थ होता है बच्चों अधिक, और अति से बना शब्द अत्याचार और अतिरिक्त। अत्याचार किसी को कष्ट पहुंचाना, दुख और तकलीफ पहुंचाना। अतिरिक्त उसके अलावा, अलावा। अधि, अधि उपसर्ग है बच्चों। अधि का अर्थ होता है ऊपर या श्रेष्ठ। अधिकरण और अधिकार। अधिकरण हमने कारक में सुना है, सप्तमी विभक्ति अधिकरण कारक, और अधिकार हक। अप, अप उपसर्ग और उसका अर्थ है बुरा या अभाव, निषेध। अपमान बेइज्जती करना। अपशब्द बुरे शब्द या गलत शब्दों का प्रयोग करना। अ, अ अभाव यानी उसका भाव, अभाव कमी। तो देखिए अज्ञान, अज्ञान बच्चों जिसका ज्ञान न हो। अधर्म जिसे, जिसमें धर्म न हो, यानी अभाव यानी कमी। अनु, अनु का अर्थ होता है बच्चों पीछे और समानता। देखिए अनु से शब्द बने अनुशासन और अनुज। अनुशासन होता है बच्चों नियम, कायदे कानून। अनुज होता है छोटा। बेटा और देखिए उदाहरण के रूप में संस्कृत के उपसर्ग।
आ आ का अर्थ है और या तक। आ उपसर्ग से बने शब्द आकाश, आदान। आकाश यानी आसमान, आदान ले, लेना। अव अव होता है इसका अर्थ हीनता। अवज्ञा, अवहेलना करना, किसी का कहना न मानना। और अवकाश, छुट्टी। उप उप का अर्थ होता है निकटता या समीपता। तो बच्चों, उपकार, उपदेश। उपकार, उपदेश। उपकार होता है किसी की भलाई करना, उपदेश अच्छी अच्छी बातें बताना। परा, उल्टा। परा से बना पराजय और पराक्रम। पराजय हार, पराक्रम हम कहेंगे शक्ति। परि आसपास, परिक्रमा और परिजन परिक्रमा भ्रमण करना। परिजन हमारे अपने लोग, हमारे परिवार के सदस्य। आगे देखिए बच्चों, तद्भव और हिंदी भाषा के उपसर्ग। तद्भव हिंदी भाषा के उपसर्ग जिसे कहते हैं। तद्भव अर्थात हिंदी के उपसर्गों का विकास संस्कृत के तत्सम उपसर्गों से हुआ है। जैसा कि बच्चों मैंने आपको शब्द वाले पाठ में बताया था कि तद्भव शब्द वे शब्द होते हैं जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में कुछ बदलाव के बाद प्रयोग किए जाते हैं। तो उसी प्रकार जो तत्सम शब्द है उनमें जब कुछ बदलाव हो जाता है तो वे हिंदी यानी हिंदी भाषा में उपसर्ग के रूप में प्रयोग किए गए हैं। उन्हीं को कहते हैं तत्सम, तद्भव या हिंदी भाषा के उपसर्ग। तो देखिए इनके उदाहरण। तद्भव या हिंदी के उपसर्ग। तो उपसर्ग अर्थ और उपसर्ग से बने शब्द। अन, अन का अर्थ होता है बच्चों निषेध या बिना। अनमोल जिसका कोई मोल नहीं होता। अलग कुछ भिन्न। अध आधा, अध जला आधा जला हुआ, अध खिला आधा खिला हुआ। उन एक कम। हम संख्यावाची शब्दों को ले सकते हैं उदाहरण के रूप में। उनतीस, उनचास, उनसठ। उनतीस तीस में एक कम, उनचास पचास में एक कम। अब आगे है भर। भर का अर्थ होता है पूरा। भर पेट, भरपूर, भरपेट पूरी तरह से भरपेट भरा हुआ। भरपूर, पूर, पूर्ण रूप में भरपूर है, बहुत है। दू बुरा या हीन। दू से दुबला यानी कमजोर। दुकान, नी रहित, नी का अर्थ होता है रहित। नी से बना निकम्मा निडर, निकम्मा निडर। निकम्मा जो कामकाज नहीं करते, आलसी लोगों में गिने जाते हैं। निडर जो डरते नहीं हैं। देखिए और उदाहरण के रूप में हिंदी के उपसर्ग। बच्चों देखिए हिंदी के उपसर्गों के कुछ और उदाहरण। अ, अभाव, निषेध, अ से बना अछूत, अटल, अटल यानी पक्का। क, बुरा, हीन, क से बना कपूत, कचोट। कु, कु से बुरा, कुचाल, बुरी चाल, कुचैला, मैले के लिए प्रयोग किया जाता है बच्चों। सु, सु का अर्थ होता है अच्छा और अर्थ शब्द बने सुगंध और सुमन, सुगंध यानी खुशबू और सुमन फूल। पर, पर से दूसरा या बाद का, परलोक दूसरा लोक, परोपकार किसी की भलाई करना। बिन, बिन का अर्थ होता है बिना या निषेध, तो बिन से बने शब्द बिन ब्याहा, बिन बादल, बिना ब्याह के और बिना बादलों के। आगे देखिए बच्चों, आगत शब्द या आगत शब्दों के उपसर्ग और विदेशी उपसर्ग। आगत उपसर्ग जिन्हें विदेशी उपसर्ग भी कहा जाता है, ये विदेशी उपसर्ग अपनी ही भाषा के शब्दों के साथ जुड़कर नवीन शब्द बनाते हैं जो हिंदी भाषा में रच बस गए हैं। तो बच्चों ये विदेशी उपसर्ग अपनी ही भाषा के सब शब्दों के साथ जुड़कर नया शब्द बनाते हैं और ये अब हमारी भाषा में रच बस गए हैं। अब देखिए बच्चों, आगत उपसर्ग यानी अंग्रेजी के उपसर्ग, मैंने भी बताया अंग्रेजी के, अरबी के, फारसी के और उर्दू के शब्दांश जो हमारे अपनी भाषाओं में, उनकी अपनी भाषाओं में जुड़कर शब्द बनाते हैं तो वे हमारे आगत उपसर्ग के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। देखिए उपसर्ग अर्थ और उपसर्ग से बने शब्द, ये अंग्रेजी के उपसर्ग है बच्चों। सब, सब का अर्थ होता है अधीन, किसी के अधीन नीचे काम करने वाले। सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर से निचले पद पर युक्त। डिप्टी सहायक, एक होता है डिप्टी कलेक्टर, एक कलेक्टर और दूसरा डिप्टी कलेक्टर होता है उसका सहायक। वाइस का अर्थ भी होता है बच्चों सहायक, साथ। वाइस चांसलर, एक होता है बच्चों चांसलर, दूसरा वाइस चांसलर, उसके निचले पद पर उसका सहायक। जनरल प्रधान, तो जनरल मैनेजर। चीफ का अर्थ होता है प्रमुख, चीफ मिनिस्टर। हेड मुख्य, हेड मास्टर। बच्चों ये सारे अंग्रेजी के शब्द हैं और अंग्रेजी के ही उपसर्ग है, किंतु अब ये हमारी हिंदी भाषा में रच बस गए हैं, अर्थात ये हमारी हिंदी भाषा में भी प्रयोग किए जाने लगे हैं। देखिए आगे।
उर्दू के उपसर्ग, आगत उपसर्ग जो उर्दू के उपसर्ग हैं। देखिए उपसर्ग अर्थ और उपसर्ग से बने शब्द। देखिए ला, ला का अर्थ होता है बिना, लाचार होता है मजबूर, लाजवाब यानी शानदार, हम कहते हैं लाजवाब है। बद बुरा, बदसूरत बदनाम, बुरी सूरत, बे बिना, बेकाम बिना काम के, बेअसर जिस पर कोई असर नहीं होता। कम, कम होता है बच्चों थोड़ा या हीन। कमजोर, कम दिमाग, कमजोर यानी ज्यादा शक्तिवान नहीं, कम दिमाग जिसमें कम दिमाग होता है। गैर के बिना या निषेध, गैर कानूनी कानून के खिलाफ, गैर जरूरी जो जरूरी नहीं है। तो बच्चों ये थे तत्सम, तद्भव और आगत उपसर्ग। तत्सम संस्कृत के उपसर्ग, तद्भव हिंदी भाषा के उपसर्ग और आगत अन्य हमारी अन्य अंग्रेजी, अरबी, उर्सू, उर्दू और फारसी भाषा से प्रयुक्त होने वाले उपसर्ग वो कहलाते हैं आप आगत उपसर्ग। देखिए बच्चों आगे स्मरणीय बिंदु, याद रखने योग्य बातें। उपसर्ग शब्दांश होते हैं, शब्द नहीं। ये शब्दों के अंश होते हैं, पूरे शब्द नहीं होते। इनका, इनको हम स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त नहीं कर सकते, इन्हें वाक्य में स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं किया जा सकता। आगे देखिए बच्चों, उपसर्गों से नवीन शब्दों की रचना होती है, यानी उपसर्ग जब शब्दों के साथ जुड़ते हैं तो कुछ नया शब्द बनाते हैं। स्वतंत्र रूप से इनका अपना कोई महत्व नहीं होता, यानी जब ये अकेले प्रयोग में हो, लाए जाते हैं तो इनका अपना कोई महत्व नहीं होता। उपसर्ग शब्दों के आरंभ में जुड़ते हैं, शब्दों के शुरुआत में जुड़ते हैं। तो एक और बात आपको बच्चों याद रखनी है कि उपसर्ग हमेशा सार्थक शब्दों के साथ जुड़ते हैं। सार्थक यानी जिन शब्दों के अर्थ होते हैं। और शब्द किसे कहते हैं? वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। और उपसर्ग हमेशा सार्थक शब्दों के साथ जुड़ते हैं, उनका अपना कोई अर्थ होना चाहिए। आगे देखिए बच्चों, हिंदी भाषा में संस्कृत तत्सम, संस्कृत के हिंदी तद्भव और उर्दू, फारसी, अंग्रेजी भाषाओं के आगत उपसर्गों का प्रयोग होता है। तीन प्रकार के उपसर्ग हमारी हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, तत्सम, तद्भव और आगत उपसर्ग। यानी ये हैं याद रखने योग्य बातें।
एक और महत्वपूर्ण बात देखिए बच्चों, भाषा में शब्दों की रचना तीन तरह से होती है। भाषा में शब्दों की रचना तीन तरह से होती है, उपसर्गों द्वारा, प्रत्ययों द्वारा और समास के द्वारा। एक आधार पर आज हमने सीख ली, अगले व्याख्यान में हम प्रत्ययों के आधार पर सीखेंगे और आगे अगले पाठों में व्याकरण के हम समास पढ़ेंगे। तो बच्चों, तीन तरह से भाषा में शब्दों की रचना होती है, उपसर्गों द्वारा, प्रत्ययों द्वारा और समास के द्वारा। आगे देखिए बच्चों, तो बच्चों अब हम चर्चा करेंगे गृह कार्य की। और प्रश्न एक है, भाषा में शब्द रचना कितने प्रकार से होती है? प्रश्न दो, उपसर्ग किसे कहते हैं? प्रश्न तीन, दिए गए उपसर्गों से शब्द बनाएँ। अति, अनु, आ, उप, वी, सु, ला, बे, कम। आपको एक एक शब्द इन उपसर्गों के साथ बनाना है और आपको इनके साथ ऐसे शब्द जोड़ने हैं जो सार्थक होते हैं, जिनका अपना कोई अर्थ होता है। तो इस आधार पर आपको अपना गृह कार्य अपनी हिंदी की कॉपी में करना है और Edquark की साइट से गृह कार्य आप देख लोगे कि आपका क्या गृह कार्य है। दूसरी बात बच्चों, मेरी मेल आईडी पर आपको अपना गृह कार्य भेजना है। पिछले गृह कार्य की चर्चा करते हैं अब हम जरा। बच्चों, मैंने शीर्षक के आधार पर आपको एक कहानी दी थी। कहानी का शीर्षक है झूठ का परिणाम। झूठ का परिणाम कहानी लिखो व याद करो, ये आपका गृह कार्य था। तो बच्चों, झूठ का परिणाम ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो कहानी मैंने लिखी है वही कहानी हो, आप अपने शब्दों में भी कहानी लिख सकते हैं, किंतु उन कहानी लेखन के नियमों का ध्यान आपको अवश्य रखना है। भाषा सरल और भावपूर्ण, निश्चित क्रम में होनी चाहिए। कहानी की कोई ना कोई शिक्षा अवश्य निकलनी चाहिए और कहानी का कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए और शीर्षक के आधार पर कहानी होनी चाहिए। तो देखिए कहानी आपकी। बच्चों, मैंने आपको शीर्षक के आधार पर कहानी दी थी झूठ का परिणाम। तो बच्चों, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो कहानी मैं आपको लिखवा रही हूँ, बता रही हूँ, समझा रही हूँ, वही कहानी आप लिखो। आप शीर्षक के आधार पर कहानी कोई भी लिख सकते हैं, किंतु वह शीर्षक पर आधारित होनी चाहिए और कहानी लेखन के नियमों का ध्यान हमें अवश्य रखना चाहिए। तो बच्चों देखिए, एक गांव में एक चरवाहा रहता था और वह अपनी बकरियों को गांव के समीप वाले जंगल में चराता था। एक बार उस चरवाहे ने गांव वालों से मजे लेने की सोची और वह जोर से चिल्लाया, भेड़िया आया, बचाओ बचाओ, भेड़िया आया।
आगे देखिए बच्चों, उसकी आवाज़ सुनकर गाँव वाले दौड़ के उसके पास गए और बोले, कहाँ है भेड़िया? तो उस चरवाहे ने गाँव वालों से झूठ बोला कि भेड़िया अभी आया था, अब वह चला गया। गाँव वाले उसकी बात सुनकर चले गए। तो बच्चों, गाँव वालों को मूर्ख बनाने के लिए, मज़े लेने के लिए उसने मजाक में ऐसा किया। तो देखिए, दूसरे दिन वह चरवाहा फिर चिल्लाया कि कोई बचाओ, भेड़िया आया। तो गाँव वाले यह सब सच मानकर जंगल की ओर दौड़े, लेकिन उनको आज भी भेड़िया कहीं नजर नहीं आया और वे वापस चले गए। एक हफ्ते बाद उस चरवाहे ने फिर वही किया और नतीजा वही रहा। तो गाँव वाले समझ गए कि यह झूठ बोलता है और हमें यूँ ही परेशान करता है। आगे देखिए बच्चों, अब आगे, किंतु कुछ दिनों बाद जंगल में सच में दो भेड़िए आ गए। तो चरवाहा अपनी भेड़ियों, अपनी बकरियों को भेड़िए से बचाने के लिए गाँव वालों से मदद मांगने लगा और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, कोई मेरी बकरियों को बचाओ, भेड़िया आ गया, कोई मेरी मदद करो, बचाओ बचाओ। यानी अब सचमुच में भेड़िया आ गया। किंतु गाँव वालों को क्या लगा कि वह अब भी हमें मूर्ख बना रहा है, हमारे साथ मजाक कर रहा है और हम इतना कठिन परिश्रम, इतनी मेहनत करते हैं, इसको मजाक सूझता है, तो हम आज इसके पास नहीं जाएँगे। तो आगे देखिए बच्चों, जब उसके चिल्लाने की आवाज़ गाँव वालों ने सुनी तो वे सब लोग इकट्ठा हो गए, लेकिन उसकी मदद के लिए आज कोई भी नहीं आया, क्योंकि गाँव वालों को लगा कि यह हर रोज़ की तरह आज भी हमें परेशान कर रहा है और झूठ बोल रहा है, इसलिए वे लोग उसकी मदद के लिए आज नहीं गए। यानी हमने देखा कि जब वह झूठ बोल रहा था तो दो तीन बार गए, ठीक है, लेकिन जब उसने सच बोला तो उसके पास कोई नहीं गया। उसका कारण क्या था? झूठ बोलकर वो दूसरों को परेशान कर रहा था। तो अब लोगों ने सोचा कि इसने हमारा खूब मजाक उड़ा लिया, खूब हमें मूर्ख बना लिया, पर अब हम इसकी मदद के लिए नहीं जाएँगे, चाहे अब ये झूठ बोले या सच बोले, अब हमें इसकी बात का कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बच्चों देखिए, इस कहानी से आपको क्या सीख मिलती है?
दोस्तों, जैसा कि इस कहानी से स्पष्ट है कि चरवाहा गाँव वालों से रोज झूठ बोलता था और उन्हें फालतू में परेशान करता था, जिसके कारण उसको ज़रूरत के समय पर गाँव वालों का साथ नहीं मिल पाया। यानी झूठ बोलना बच्चों गलत बात है। तो देखिए इसकी शिक्षा। यह कहानी हमें सिखाती है कि हमें लोगों से झूठ नहीं बोलना चाहिए और कभी भी बेवजह लोगों को परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हमने एक बार अपनी विश्वसनीयता को खो दिया तो दोबारा उस भरोसे को वापस पाना मुमकिन नहीं है। यानी जो झूठ बोलकर उसने काम किया तो लोगों का विश्वास उससे उठ गया, अब लोगों का उस पर विश्वास नहीं रहा, तो चाहे वो सच बोले या झूठ बोले, इस बात का लोगों पर अब कोई असर नहीं पड़ रहा था। उसकी सच बात भी लोगों को झूठ लग रही थी। तो बच्चों, ये थी आपकी कहानी झूठ का परिणाम। तो बच्चों, हमारी वीडियोस को लाइक करते रहो और यूट्यूब के Edquark चैनल को सब्सक्राइब करते रहो। मिलेंगे अपने अगले व्याख्यान में। धन्यवाद बच्चों।